अस्सलाम वालेकुम, welcome to the housewife show. आज मैं एक नई recipe के साथ आई हूँ। इसका नाम है arvi gosht। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आइए देखते हैं ये arvi gosht कैसे बनता है। सबसे पहले यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी अरवी की सब्ज़ी ली है। इसको अच्छे से छील कर धो लिया है। अब मैं इसके थोड़े छोटे पीसेस कर लूँगी। आप चाहें तो थोड़े बड़े साइज़ के भी रख सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से काट कर हम इसके छोटे पीसेस कर लेंगे ये। और इसके बाद अब इसमें पानी शामिल करेंगे। थोड़ी देर के लिए इसको हम नमक वाले पानी में भिगो के रख लेंगे। ये देखिए, एक टीस्पून इसमें नमक डालकर इसको थोड़ा सा हल कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसको रख देंगे। इसके बाद हम कढ़ाई लेंगे, उसमें कुकिंग ऑयल हाफ कप इसमें कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और एक बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमने फ्राई करना है और ऑयल के अंदर। ये देखिए, इस तरह से हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। एक इसमें टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसको भून लेंगे। और ये देखिए, लहसुन हमारा भुन चुका है। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे। चिकन यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी चिकन लिया है और उसको थोड़ा सा छोटा पीसेस कर लिए हैं उसके, ठीक है, वो इसके अंदर ऐड करेंगे। और चिकन को भी हम कलर चेंज होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमारे चिकन का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले इसमें जाएगा नमक, एक चम्मच इसमें नमक, डेढ़ चम्मच इसमें हम लाल मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे, डेढ़ चम्मच इसमें खुश्क पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून इसमें हल्दी ऐड करेंगे और इनको मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी दो टमाटरों का पेस्ट। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर इसी पेस्ट के साथ भून लेंगे। चिकन हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। ये देखिए, इसका ऑयल भी अलग हो चुका है। अब हम इसमें अपनी सब्ज़ी ऐड कर देंगे। सब्ज़ी को मैंने दो तीन पानी धो लिया था ताकि इसका जो एक्स्ट्रा नमक है वो निकल जाए। अब इसमें सब्ज़ी हम ऐड कर देंगे, ये इस तरीके से। आ, इसके बाद हम इसको सब्ज़ी को तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए इसके अंदर भून लेंगे। ये देखिए, अब हम थोड़ी देर के लिए इसको भून लेंगे।
अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हमने इतना ऐड करना है जितना कि आपको ग्रेवी चाहिए। आ, मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी ताकि हमारी जो सब्ज़ी है और चिकन वो अच्छे से गल जाए। ये देखिए, अब हम इसको ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। ये देखिए, हम हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। ये पानी इसका अच्छे से खुश्क हो चुका है। अगर आप चाहें तो थोड़ी ग्रेवी रख सकते हैं अपने हिसाब से। आ, हमारी बहुत ही मज़े की arvi gosht की डिश रेडी है। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आपके बच्चे सब्ज़ी वगैरह के शौकीन नहीं हैं। ये देखिए, गल चुकी है ये अच्छे से। अब मैंने इसको एक हांडी में डिश आउट किया है और थोड़ा सा इसको गार्निश कर लेंगे ऊपर से। आप मेरी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं मज़ीद अच्छी अच्छी recipes के साथ आपके खिदमत में हाज़िर हूँ। Thank you so much.